नमस्कार दर्शकों, आप सभी के समक्ष कुछ दिन पहले हम लोग आए थे इसी घाट पे, बीरपाड़ा का गरगंडा नदी किनारे छठ पूजा का घाट निर्माण हो रहा था। उस समय जब हम लोग आए थे तब आपने देखा था कि यहाँ पे जेसीबी लगा के घाट बनाने का कार्य चल रहा था, लेकिन आज जो हम लोग देखने को हम लोग को मिल रहा है कि घाट करीबन करीबन बन के तैयार है, इसे सजाने का कार्य चल रहा है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं इसी इसी गरगंडा नदी के इसी इसी तट पे छठ पूजा का पूजा होगा, यहीं पे पूजा अर्चना होगा और काफ़ी भव्य रूप से यहाँ पे तैयारियां किया जा रहा है। पीछे आप देख सकते हैं, पीछे एक लिहाजा एक यहाँ पे ब्रिज बनाया गया है और काफ़ी सुंदर देखने में लग रहा है। और जैसे जैसे समय जाएगा वैसे वैसे इसका डेकोरेशन का भी कार्य चलता रहेगा और भी सुंदर दिखेगा। और आप यहाँ पे खड़ा होके ये पानी बहता हुआ निर्मल पानी का आवाज़ सुन के आप खुद एहसास कर सकते हैं कि कितना कितना भव्य तरीके से यहाँ पे तैयारियां चल रही है। स्टार्ट किया। और दर्शकों चलते हैं, यहाँ पे मौजूद हैं बीरपारा छठ पूजा कमेटी के कमेटी के सभी मेंबर्स यहाँ पे मौजूद हैं और हम लोग जानकारी लेंगे। नमस्कार भैया।
नमस्ते, JAIGAON MIRRORS के सभी दर्शकों का अभिवादन।
और पिछले बार जब हम लोग आए थे जेसीबी लगा के नदी काटा जा रहा था, एक नदी बनाया जा रहा था। आज देखने को मिल रहा है स्वयं गंगा मैया बह रही हैं। छठ पूजा के लिए काफ़ी तैयारियां लगभग पूरा कर लिया गया। अभी आप लोग डेकोरेशन कर रहे हैं, देख देखने में आ रहा है। और क्या-क्या कार्य करना बाकी है और क्या-क्या यहाँ पे देखने को मिलेगा छठ पूजा के दिन में?
जैस, जैसा कि आप देख रहे हैं, छठ घाट का निर्माण का <clears throat> निर्माण का काम पूरे जोरों शोरों से चल रही है। सामने माठ में भजन संध्या का स्टेज बन रहा है। मेन परिचालन करने के लिए मेन मुख्य कमेटी बीरपाड़ा सूर्य छठ पूजा कमेटी का स्टेज बन रहा है। उसके बगल में मीना बाजार का आयोजन किया जा रहा है। इस तरह से विभिन्न प्रकार के आयोजनों का हम लोगों ने समागम बीरपाड़ा सूर्य छठ पूजा कमेटी ने इस बार किया है। और छठ उत्सव 2022 को भव्य बनाने के लिए हम लोगों ने पूरी जोर शोर से तैयारी की है और इसको पूरी लगन और ईमानदारी के साथ पूरी कमेटी, पूरी स्थानीय प्रशासन से लेकर जिला प्रशासन के सहयोग से किया जा रहा है। बीच बीच में हमारे यहाँ कुछ गेस्ट आ रहे हैं, जैसे कि हमारे साथ में अभी मादारीहाट बीरपाड़ा ब्लॉक पंचायत समिति के सभापति वो भी आए थे। कल और भी कुछ गण्यमान्य व्यक्ति आए थे, प्रशासनिक लोग भी आए थे, इरिगेशन के अफसर भी आए थे, उन्होंने सहयोग का पूरा आश्वासन दिया है। और इस घाट का जो समस्या है, सौंदर्यकरण और ये जो कटाव है मुख्य रूप से और ये पानी की समस्या है, इसको भी आने वाले भविष्य में निराकरण करने के लिए उन्होंने सहयोग करने का आश्वासन दिया है। इस तरह से हम लोग इस बार बीरपाड़ा सूर्य छठ पूजा कमेटी छठ उत्सव 2022 को मनाने के लिए पूरी मुस्तैदी के साथ है और किसी भी प्रकार की असुविधा किसी भी छठ व्रती को ना हो, इसके लिए पूरी देखभाल और पूरी तैयारी कर रखी है।
और देख सकते हैं दर्शकों की तैयारियाँ पूरे जोरों शोरों से चल रहा है और यहाँ पे आने के बाद जो दृश्य देखने को मिल रहा है दोस्तों, सच में मैं कहना चाहूँगा कि छठ पूजा के दिन में आप निश्चित रूप से यहाँ पे आएँ, छठी मैया का आशीर्वाद लें और यहाँ पे जो कार्यक्रम होना है, जिस तरह का यहाँ पे एक वातावरण किया जा रहा है, यहाँ पे जो सजावट किया जा रहा है, जो व्यवस्था किया जा रहा है, सच में सच में एक बार यहाँ पे ज़रूर आना चाहिए। चाहे आप श्रद्धालु हो, चाहे आप भक्तगण हो, चाहे आप पर्यटक हो, एक बार इस इस छठ पूजा का आस्था जो है उसके साथ आप जुड़े और छठी मैया का ज़रूर आशीर्वाद लेते जाइएगा। और साथ साथ में जाते जाते हम लोग एक बार नारा लगाएंगे, छठी मैया की, छठी मैया की। और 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 दर्शकों, हम लोग आगे बढ़ रहे हैं और आगे आपको दृश्य दिखाना चाहेंगे। यहाँ पे एक पुल बनाया गया है। इस पुल से होकर श्रद्धालु जो है, कुछ श्रद्धालु जो है नदी के इस घाट पे पूजा करेंगे और कुछ श्रद्धालु जो है नदी के उस पार पूजा करेंगे। और और काफ़ी मजबूती से ये पुल बनाया गया है, काफ़ी मजबूती से ये पुल बनाया गया है। और हम लोग और भी जानकारी लेंगे। भैया, यहाँ पे कोई मेडिकल टीम का कोई है क्या?
जी हाँ, छठ व्रतियों के लिए मैं मैं बोलूँ, यहाँ छठ व्रतियों के लिए, श्रद्धालुओं के लिए या दर्शकों के लिए किसी तरह की कोई असुविधा ना हो, इसके लिए हम लोगों ने श्री रामाशाह के नेतृत्व में एक मेडिकल टीम और एम्बुलेंस की व्यवस्था रखी है, ताकि किसी प्रकार की अनहोनी, कोई शारीरिक दुर्घटना वगैरह या कोई शारीरिक बीमारी वगैरह हो तो तुरंत से तुरंत बीरपाड़ा स्टेट जनरल हॉस्पिटल में उसको शिफ्ट करके इसका इलाज किया, उसे समुचित व्यवस्था दी जा सके, इसके लिए व्यवस्था की गई है।
जी, कौन कौन है? अच्छा, ये बताइए। और दोस्तों आप देख सकते हैं ये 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 जो पहल है ये सबसे सबसे इम्पोर्टेंट है, सबसे ज़रूरी पहल है, क्योंकि काफ़ी बार देखा जाता है, काफ़ी बार देखा जाता है कि लोग बीमार भी पड़ जाते हैं। दुर्घटनाएं तो घटती हैं, लेकिन काफ़ी लोग जो हैं फास्टिंग करते हैं और फास्टिंग के वजह से काफ़ी लोग बीमार भी पड़ सकते हैं, काफ़ी लोग घूमने फिरने आते हैं, वो लोग को भी कुछ प्रॉब्लम हो सकता है। तो ये ये जो पहल है कि मेडिकल टीम यहाँ पे मौजूद रहेगी, एम्बुलेंस यहाँ पे मौजूद रहेगी, सुरक्षा के मद्देनज़र इमरजेंसी टीम यहाँ पे मौजूद रहेगी। तो कहा जाए तो चारों तरफ से चारों तरफ से पूरी तरह से तैयारी की गई है कि इस इस छठ पूजा को भव्य रूप से भव्य रूप से मनाया जाए। और दोस्तों, हाल फिलहाल में एक और दुखद घटना के बारे में जानकारी आया था माल बाजार से, तो लिहाजा इस साल प्रशासन के तौर पे भी काफ़ी देखा जा रहा है कि इस तरह का घटना ना घटे, उसके तैयारियां भी चल रही है। हम लोग जानना चाहेंगे। नमस्कार सर, क्या नाम है आपका?
मेरा नाम रोहित विश्वकर्मा, मैं सभापति मादरीहाट बीरपाड़ा पंचायत समिति।
आ, सर ये बताइए कि एक घटना घटा, काफ़ी दुखद है, उसे याद भी हम लोग नहीं करना चाहेंगे, लेकिन जहन से भी नहीं निकाल पाता कि इतना दुखद घटना घट गया माल बाजार में। इस इस छठ पूजा के लिए हालांकि ये उस तरह का नदी नहीं देखा जा रहा, लेकिन फिर भी हम लोग जानना चाहेंगे कि इस छठ पूजा के उपलक्ष्य में किस तरह की तैयारियां हैं, मेडिकल टीम को लेकर, बचाव टीम को लेकर, कोई इमरजेंसी की कंडीशन हो उसके लेकर क्या तैयारी?
आपको बहुत बहुत धन्यवाद। तो सच में कुछ दिन पहले माल बाजार में माल नदी में जो घटना घटा, ये बहुत दुख की बात है। तो वहाँ से हम लोग ने शिक्षा लेते हुए यहाँ पर सिविल डिफेंस का भी व्यवस्था किए हैं कि भक्तजन श्रद्धालु को कोई प्रॉब्लम ना हो और कोई असुविधा ना हो एक सेफ्टी के लिए। और एक बात ये, और दूसरी बात ये छठ पूजा आयोजन आयोजक कमेटी का ओर से मे, मेरे पास एक डेपुटेशन आया था, मास पिटिशन दिए थे, वो जो मेरा पास है। तो इसका जो सौंदर्यीकरण, और आप यहाँ देखते हैं जो नदी का जो धार से जो नदी से पूरा कटाव हो रहा है, तो इसको प्रोटेक्शन के लिए जाली बोल्डर बांध, ये भी एक चिंता का विषय है। इसके लिए हम लोग ने इसको एक्शन प्लान में भी लगाए हैं और सरकारी प्रोसेस से ये समय लगेगा और हम लोग चिंतित है। और मैं एक बात कहना चाहता हूँ, आयोजक कमेटी इतना अच्छा है, ये जो गरगंडा नदी का छठ पूजा आयोजक कमेटी, मैंने ये कमेटी का लगन देखा, जो एक जोश देखा कि एक महीना डेढ़ महीना आगे से वो लोग यहाँ पर बैठे हुए हैं, इतना अच्छा टीम वर्क है, विभाजन होके काम कर रहे हैं। इसके लिए मैं आयोजक कमेटी को बहुत बधाई देना चाहता हूँ, धन्यवाद है। और दूसरी बात और क्या है, बहुत चिंतित है, हम लोग भी चिंतित है। मैंने मादारीहाट ब्लॉक में जो होलोंग छठ पूजा भी देखे, मैंने विजिट में किया था, और उसके बाद डिमडिमा छठ पूजा वहाँ भी देखे नदी में। मेरा जितना भी नॉलेज में है सबसे विस्तृत बड़ा यही है, क्योंकि मैंने वहाँ पर देखा उतना वहाँ पर जगह का सुव्यवस्थित नहीं है, बहुत छोटा है, लेकिन यहाँ अवेलेबल है जगह, विस्तृत है एकदम, और ये बहुत अच्छा जगह है। और मादारीहाट ब्लॉक में ये सबसे आ, मतलब बड़ा पूजा होगा।
धन्यवाद। और देख सकते हैं तैयारियां लगभग पूरी कर ली गई है, अंतिम अंतिम सजावट का काम केवल बाकी है और लाइटिंग का कार्य भी काफ़ी ज़ोरों शोरों से चल रहा है। हम लोग कोशिश करेंगे दोस्तों कि आप सभी को छठ पूजा के दिन का भी कवरेज आप सभी के समक्ष साझा करें और हम लोग ये भी अपील करना चाहेंगे कि आप भी स्वयं यहाँ पे घाट पे पहुँचे और स्वयं स्वयं यहाँ पे पहुँच के छठी मैया का आशीर्वाद भी लें और यहाँ का जो भव्य आयोजन है उसका उसका स्वयं स्वयं यहाँ पे आके आप भी इसमें शामिल हो और यहाँ का जो पूजा आयोजन हो रहा है उसका आप भी एक हिस्सा बने। JAIGAON MIRRORS के लिए मैं विजय कुमार गुप्ता, कैमरामैन विकास लखोटिया के साथ बीरपारा गरगंडा नदी से। जय हिंद।